Uttarkashi की सबसे बड़ी नगर पालिका बाड़ाहाट में कांग्रेस पार्टी ने अध्यक्ष पद के साथ ही 11 में से सात वार्डों पर जीत हासिल की है, जिसके बाद नवनिर्वाचित नगर पालिका अध्यक्ष रमेश सेमवाल और सातों सभासदों ने गंगोत्री के पूर्व विधायक विजयपाल सजवाड़ के आवास से लेकर मतगणना केंद्र तक विजय जुलूस निकाला और जनता का आभार व्यक्त किया। आपको बता दें कि अध्यक्ष पद पर कांग्रेस के रमेश सेमवाल ने निर्दलीय प्रत्याशी भूपेंद्र चौहान को आठ सौ इक्यानवे मतों के अंतर से पराजित किया है, जबकि भाजपा प्रत्याशी हरीश सेमवाल दो हज़ार चार सौ पंचानवे मत पाकर तीसरे स्थान पर रहे और बाकी चार प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो गई। वहीं सेमवाल ने इसे भाजपा की केंद्र और राज्य सरकार की जन विरोधी नीतियों की हार बताया।
जनता को बहुत धन्यवाद दूंगा। और जनता ने नगर पालिका Uttarkashi में Uttarkashi में कांग्रेस को बहुत स्पष्ट बहुमत दिया है। सात हमारे मेंबर से कांग्रेस के सिंबल से जीत के आए और मुझे बहुत आशीर्वाद दिया। जनता ने हमें पूरा पूरा आशीर्वाद दिया है और मैं जनता को पूरा भरोसा दिलाना चाहता हूँ Uttarkashi की महान जनता को कि <coughs> निश्चित तौर पे हम हमने जो वादे किए हम उन पर पूरा खरा उतरेंगे और जनता की समस्याओं को और जो सरोकार हमसे होगा नगर पालिका से, जो शहर की सफाई का मामला हो या उसका रामलीला मैदान का जो दुर्दशा हो रखी है उसका मामला हो, शहर के रास्तों का मामला हो, स्ट्रीट लाइट का मामला हो, नालियों का मामला हो, जो स्नान घाट पूरे क्षेत्र में हमारा कहीं पर नहीं है उनका मामला हो, और जो शमशान घाट आदि आदि जो भी कार्य बचे हुए हैं उन सबको मैं पूरा करूंगा, ऐसा मैं विश्वास दिलाता हूँ।
वहीं नगर पालिका चिन्याली सौड़ में बड़ा उलटफेर करते हुए निर्दलीय प्रत्याशी बीना बिष्ट ने भाजपा की जैनी बिष्ट को एक हजार चार सौ चौंसठ वोटों के अंतर से करारी मात दी, जबकि कांग्रेस की मनोरमा को पाँच सौ छियानवे और निर्दलीय कुसुमलता को 209 वोटों से संतोष करना पड़ा। पंजाब केसरी टीवी के लिए Uttarkashi से आशीष मिश्रा की रिपोर्ट।